Hello friends, मेरे चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। मई जून की तपती गर्मी, झुलसते हुए गर्मी जहाँ पड़ती है वहाँ ऐसे पौधे लगाए जो अच्छे से चलते भी हैं और फूल भी देते रहेंगे। अभी मई जून में और ज़्यादा गर्मी बढ़ जाएगी, अप्रैल तो ख़त्म होने वाली है। ये देखिए सदाबहार है, सदाबहार विन का जिसको बोलते हैं, देसी हो या हाइब्रिड, इसको लगाए अपने GARDEN में। ये नर्सरी में अभी दस दस रुपये में हाइब्रिड के मिल जाएंगे। और नेक्स्ट है ये बोगनवेला। बोगनवेला भी बहुत हार्डी प्लांट होते हैं। ये नर्सरी में आपको रंग बिरंगे मिल जाते हैं, अभी सस्ते भी मिलेंगे, लेकिन कटिंग से आप लगाएंगे तो ख़रीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। रोड साइड में बहुत सारे पौधे लगाए जाते हैं, वहाँ से कटिंग लगाइए और ढेरों सारे प्लांट बनाइए। तपती गर्मी में फूल देंगे और अच्छे से भी चलेंगे, कोई भी बोगनवेला हो। देखिए कितना खूबसूरत फूल देख खिल गए हैं और सूख गए, अब दोबारा से खिलेंगे। इस तरह ये हार्डी प्लांट को लगाइए अपने GARDEN में, बहुत अच्छे से ये फ्लावर देते रहेंगे। पानी भी कम लगेगा, लेकिन गर्मी में डेली हम लोग पानी दे रहे हैं। और नेक्स्ट है गुलहर। कोई भी गुलहर हो, देसी गुलहर हो, हाइब्रिड देसी गुलहर, इसमें खिलते जा रहे हैं। देखिए इसमें रोज़ अभी पानी दे रही हूँ। ये बहुत बड़ा प्लांट था, प्रूनिंग करने के बाद देखिए इस तरह का कली बनते जा रहे हैं। मेरे पास चार तरह के हिबिस्कस प्लांट है, इसको भी अपने GARDEN में लगाइए। तेज़ गर्मी में बहुत अच्छे से खिलते रहते हैं। देखिए इसमें दो कलर का खिलते हैं, वाइट कलर और लाइट पिंक कलर। दो साल पहले ये प्लांट मैं नर्सरी से लाई थी, इसका कटिंग भी मैं यहाँ से कटिंग करके लगाई हूँ, वो भी चल गए हैं। इसको कटिंग से भी आप लगा सकते हैं, बार-बार ख़रीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। और तेज़ गर्मी में भी ये बहुत अच्छे से खिलेंगे। लेकिन अभी तेज़ गर्मी में सुबह शाम पानी दीजिए, नहीं तो रोज़ पानी दीजिए। मैं भी रोज़ इसको पानी देती हूँ। और फुल सनलाइट में प-, ये सारे प्लांट पड़े हुए हैं। और नेक्स्ट है कनेर। देखिए कनेर भी फुल सनलाइट में खिल रहे हैं। और देखिए इसमें कितने खूबसूरत फूल आया हुआ है। ये डबल पेटल वाले भी होते हैं, सिंगल पेटल वाले भी। ये कटिंग से मैं तैयार की हूँ, इसको कितना बार मैं आप लोग को दिखाई हूँ। कटिंग से ये बहुत आसानी से लग जाता है। स्प्रिंग सीजन या रेनी सीजन में इसका कटिंग लगाइए, कोई भी कटिंग हो। अभी तो गर्मी है, गर्मी में लगाएंगे तो नहीं चलेंगे। अब रेनी सीजन आएगा, बरसात के सीजन, तो उसमें लगाइए। कटिंग बोगनवेला हो, गुलहर हो, कनेर हो, सब चल जाते हैं। कटिंग से ही मेरे GARDEN में बहुत सारे प्लांट तैयार हुए हैं। और नेक्स्ट है यूफोरबिया। इसको तो मैं कितना बार इग्नोर भी कर देती हूँ, पानी बहुत कम डालती हूँ, पंद्रह दिन हो जाते हैं। और नेक्स्ट है चांदनी, इसमें डबल चांदनी भी आते हैं और सिंगल पेटल वाले भी, ये भी खिल रहे हैं। और नेक्स्ट है ये अपराजिता। अपराजिता तो ठंड के मौसम में डोरमेंसी में चले गए थे, अभी गर्मी आते हैं। देखिए इसमें खिल भी रहे हैं। और इस तरह के फली जो होते हैं इसको कटिंग करके हटा देना चाहिए। जो फूल सूख जाते हैं उसको भी हटाते रहने से एनर्जी ख़त्म नहीं होंगे और दूसरे फ्लावर्स देने में एनर्जी देंगे।
देखिए इस तरह इसमें भी फली बन गए, मेरे चार पॉट में लगे हुए हैं। अभी ये गर्मी में बहुत अच्छे से खिलेंगे और इसमें सीड्स जो बन जाते हैं उसको हमेशा हटाते रहने से नए फ्लावर्स खिलने में एनर्जी देंगे। और नेक्स्ट है एडेनियम। एडेनियम भी फुल सनलाइट में बहुत अच्छे से चल जाते हैं, पानी भी कम दीजिए। देखिए ये मदर प्लांट है और कितने बर्ड्स इसमें बने हुए हैं। मैं फरवरी में इसको निकाल कर दोबारा से रिपोर्ट की हूँ और इसका बहुत सारे मैं कटिंग लगाई हूँ, कटिंग सब चल गए हैं। इसका कटिंग तो कोई भी मौसम में कोई भी महीना में लगाइए चल जाते हैं। ये देखिए ये भी कटिंग से तैयार किया हुआ है प्लांट है। एक प्लांट लाइए नर्सरी से, उसको ढेरे सारे आप कटिंग से तैयार कर सकते हैं। ये प्लांट महंगे भी मिलते हैं, इसीलिए इसको एक ही प्लांट से कितने सारे बना सकते हैं। लेकिन कटिंग वाले प्लांट में कोटेक्स नहीं बनते हैं, लेकिन प्लांट तो तैयार हो जाते हैं। और इसका भी फ्लावर्स बहुत खूबसूरत लगता है और तेज़ गर्मी में फुल सनलाइट में रखा हुआ है। और इसको पानी भी रोज़ मैं नहीं डालती हूँ, फिर भी देखिए कितने अच्छे से चल रहे हैं। तेज़ गर्मी में सबसे अच्छा ये एडेनियम प्लांट है। इसको तेज़ गर्मी में फुल सनलाइट में रखिए और पानी कम दीजिए, बहुत अच्छे से चल जाएंगे, खिलेंगे भी फ्लावर्स। इसको भी अपने गार्डन में ऐड करिए। और ये टिकोमा है, टिकोमा आप देखते होंगे रोड साइड में बहुत सारे लगे हुए रहते हैं। ये टिकोमा भी फुल सनलाइट में खिलते रहते हैं। देखिए बहुत बड़ा हो गया है, मैं भी ये कटिंग से लगाई हूँ, बहुत जल्दी फास्ट ग्रो हो जाता है। और ये अलमंडा है, अलमंडा भी अपने गार्डन में ऐड करिए। इसमें दो कलर का होता है, एक बेल वाले भी होता है। मेरे पास येलो कलर का है, इसमें रेड कलर होता है जो वाइन में प्लांट बनते हैं, बेल बनते हैं। इसका भी कटिंग लग जाता है। ये भी बहुत खूबसूरत फुल सनलाइट में तेज़ धूप में फ्लावर्स देते हैं, लेकिन इसमें भी मैं पानी देती हूँ। लेकिन ऐसे प्लांट हो इसको दस या बारह या बड़े पॉट में लगाइए, इसका रूट्स ज़्यादा हार्डी होता है, बड़े होते हैं, इसीलिए इसको बड़े पॉट में लगाना चाहिए। और ये सनफ्लावर, सनफ्लावर भी फुल सनलाइट में अच्छे से चलेंगे, लेकिन इसमें रोज़ पानी मैं डालती हूँ क्योंकि नीचे मिट्टी सूख जाते हैं। और मेरे ज़्यादातर ये बोरी में लगे हुए हैं और छोटे छोटे पॉट में इस तरह सीड से तैयार हो जाते हैं। पूरी गर्मी तेज़ धूप में इस तरह सनफ्लावर खिलते रहेंगे, इसको भी लगाइए। ये फ्री के प्लांट आपको बन जाएंगे। कहीं भी इस तरह फ्लावर्स खिले हुए मिलेंगे, उसका सीड्स लाइए और इसको गिरा दीजिए, लगा दीजिए, अपने आप बहुत सारे प्लांट बन जाते हैं। इसको ख़रीदने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगा। अगर आप इसको ख़रीदना चाहेंगे तो बीस पच्चीस रुपये में छोटा सा पौधा मिल जाएगा आपको नर्सरी में। तेज़ गर्मी में खिलने वाले पौधे हैं। सनफ्लावर हाइब्रिड भी होते हैं और देसी भी होते हैं। मेरा देसी है और सबसे फेवरेट, सबका फेवरेट ये समर का flowering plant है, पोर्टुलाका। और ये मोस रोज, इसको तो ज़रूर ऐड करिए, बहुत सारे कलरफुल में आते हैं। देखिए खिलने शुरू हो गया है मोस रोज पर चुलुका सब हैंगिंग पॉट में लगाइए, कहीं भी इसका कटिंग लगा देंगे तो बहुत अच्छे से चल जाते हैं और बहुत ही खूबसूरत लगता है। तेज़ गर्मी में, झुलसते गर्मी में खिलते रहते हैं। नेक्स्ट है बरमीना। बरमीना तो मेरे पास बहुत सारे हो गए हैं, इसको मैं लगाती भी नहीं हूँ, ये अपने आप ही सीड्स गिर गिर कर अपने आप मेरे GARDEN में उगाते हैं हर साल। ठंड के मौसम में फ्लावर्स बहुत कम देता है, लेकिन तेज़ गर्मी में इतने फ्लावर्स दे रहे हैं और GARDEN में शोभा बढ़ा रहे हैं। देखिए यहाँ दो कलर का लगा हुआ है, इसका कटिंग भी बहुत आसानी से लग जाता है, रूट्स बना हुआ रहता है हर एक नोड में, और सीड्स जैसे पक गया अपने आप गिर जाता है और अपने आप ही उगाते हैं। और तेज़ गर्मी में भी ये बहुत खूबसूरत फ्लावर्स देता है। ये देखिए इस तरह का ये सूख जाएगा, ये अपने आप गिर कर ये प्लांट बन जाते हैं। इस तरह कोई भी पॉट में देखिए मेरे पॉट कितने सारे जगह जगह गिर जाते हैं। चलिए दिखाती हूँ, इस पॉट में भी है। देखिए इसमें कितना बड़ा हो गया है, धीरे धीरे बड़ा हो जाता है और बेल की तरह लत्ती की जैसे बढ़ते रहता है। और नेक्स्ट है गोल्फरीना। गोल्फरीना भी Summer में बहुत अच्छे से फ्लावर्स देता है। इसमें दो तीन कलर होते हैं, मेरे पास एक पिंक कलर है, बहुत खूबसूरत लगता है। इसका भी सीड्स तैयार होते हैं, नए नए प्लांट तैयार होते रहते हैं। देखिए इस तरह पक जाता है और जगह जगह ये भी गिर जाते हैं, अपने आप ही निकल आते हैं। इसको भी मैं उगाती नहीं हूँ, एक बार मैं लाई थी, उसके बाद से हमेशा ही मेरे GARDEN में पड़े रहते हैं, बहुत ही खूबसूरत लगता है। देखिए इस तरह का सीड्स पकने के बाद गिर जाएँगे, वहीं से प्लांट बन जाते हैं। कोई भी पॉट में इस तरह डालिए और छोटे से ही ये फ्लावर्स देने लगता है और बहुत ही खूबसूरत बल्ब की तरह लगता है। नेक्स्ट है ये मधुमालती। मधुमालती बेल वाली है, बहुत ही खूबसूरत है। तेज़ गर्मी, झुलसते गर्मी में फ्लावर्स देते हैं। ये बेल के ऊपर चढ़ाया गया है, नीचे ज़मीन में लगा हुआ है। मैं पॉट में भी लगाई हूँ, चलिए दिखाती हूँ। आप इस तरह बेल भी चढ़ा सकते हैं, गेट के सामने लग लगाने से बहुत खूबसूरत लगता है। ये मेरे दीवार के सहारे ऊपर आया हुआ है, नीचे ज़मीन में लगे हुए हैं, दो कलर में खिल रहे हैं। ये देखिए मैं कटिंग से तैयार की हूँ। इसका भी बेल बहुत बड़ा बड़ा हो गया था, मैं इसको प्रूनिंग कर दी हूँ। अभी इसमें फ्लावर्स नहीं आ रहे हैं। इसको भी आप मधुमालती को भी पॉट में लगा सकते हैं। अगर पॉट ज़मीन हो तो ज़मीन में लगाइए, नहीं तो इस तरह पॉट में भी लगाइए। तेज़ गर्मी में बहुत खूबसूरत फ्लावर्स देता है। और नेक्स्ट है ये बल वाले फूट लिली। देखिए इस पर मैंने वीडियो भी बनाई थी, अभी खिलना शुरू हो गया है। ये कैना लिली है, कैना लिली भी बहुत सारे वैरायटी में होते हैं। देखिए ये वाला वेरिकेटेड लीव्स वाले हैं, इसमें भी फ्लावर्स आता है येलो कलर। मेरे पर्पल कलर लीव्स वाले भी हैं, इसमें भी फ्लावर्स आता है। तीन तरह का मेरे पास कैना लिली सब में फ्लावर्स आता है। तेज़ गर्मी में बहुत खूबसूरत फ्लावर देता है, पानी भी ज़्यादा नहीं लगता है। और ये है चंपा चंपा भी लगाइए तेज़ गर्मी में, झुलसती गर्मी में बड़े बड़े प्लांट में देखते होंगे पौधे में कितना खूबसूरत फ्लावर्स देता है। ये दो कलर का कटिंग मैं लगाई हूँ, बहुत अच्छे से चल गए हैं। मेरे चंपा का प्लांट बहुत बड़ा हो गया है टेरेस पर ही, वो उसमें वाइट कलर खिलता है। और ये दो पॉट में मैं दूसरे कलर का लगाई हूँ। और ये है मिर्ची गिरो गुलहर। गुलहर तो तेज़ धूप में खिलते ही हैं। और इधर में है ये देखिए मोगरा। मोगरा भी अभी गर्मी में बहुत खूबसूरत फ्लावरिंग देंगे, इसमें खुशबू भी आता है। इसका भी कटिंग रेनी सीज़न में लगाइए, अभी तो लगाएँगे तो चलेंगे नहीं, बहुत तेज़ गर्मी हमारे यहाँ बढ़ गया है, इतना झुलसते हुए गर्मी हो रहा है। मैं रोज़ टेरेस पर सुबह शाम पानी डालती हूँ। देखिए इधर गुलहर भी खिलने लगे हैं। और नेक्स्ट है ये एमरस लिली। देखिए कितना खूबसूरत फ्लावर्स आया हुआ है। अभी तेज़ गर्मी में भी ये फ्लावर्स दे रहे हैं। इस तरह बहुत सारे ऐसे प्लांट है जो अपने गार्डन में ऐड करिए और तेज़ गर्मी में भी फ्लावर्स खिलेंगे। फ्लावर्स की कमी नहीं होगी। गर्मी में भी खिलने वाला ढेरों फ्लावर्स प्लांट होते हैं। इधर है रेन लिली। देखिए ये भी बहुत खूबसूरत फ्लावर्स देता है। इसको भी लगाइए, ये भी बल्ब से तैयार होते हैं। मैंने भी बहुत सारे ढेरों सारे प्लांट तैयार किए हूँ। इस तरह बहुत सारे ऐसे प्लांट होते हैं गर्मी का, समर का, तो अभी नर्सरी से लाकर लगाइए या कटिंग से आप लगाए होंगे उसको भी अपने ऐड करिए। अभी बरसात में ढेरों सारे प्लांट बना सकते हैं। जितने हम permanent प्लांट दिखाए हैं सब का कटिंग बरसात में लगाइए और अपने गार्डन को खूबसूरत बनाइए। और देखिए ये वाला तेज़ गर्मी में भी कितने खूबसूरत से फ्लावर्स खिल रहे हैं। कैसा लगा वीडियो? अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करिए, फिर सब्सक्राइब करिए। देखिए मेरे गुलदस्ता में कितने खूबसूरत फ्लावर्स खिला हुआ है। अब इसको तेज़ धूप लगता है, रोज़ इसमें पानी डालती रहती हूँ। देखिए बरमीना भी इसमें लग गए हैं, छोटे छोटे बरमीना का पौधा मैंने इसमें लगा दिया है, ये भी बड़ा हो गया है और येलो और पर्पल कलर का मैचिंग हो गया है, कितना खूबसूरत लगता है। देखिए पीछे में रेड कलर का भी खिल रहा है, ये अपने आप उगाते हैं। इस पौधा को तो ज़रूर ऐड करिए, इसको ख़रीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा, सीड से भी कहीं से लेकर इसको उगा सकते हैं। Thank you friends.